हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आप ही के अपने चैनल cric11forecast पे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं WKH vs SKS full stats plus info, यानी कि West Kanto Hurricanes versus South Kanto Super Kings. दोस्तों वेन्यू रहेगा Sanno international cricket ground, Japanese league है ये, जापान प्रीमियर लीग से। तो जापान प्रीमियर लीग का आपको यहाँ पे जो पहला मैच है देखने को मिलने वाला है dream11 पे। वैसे इनके दो मैचेस ऑलरेडी हो चुके हैं, दोनों ये टीम्स अलग अलग टीम से भिड़ी थी और दोनों अपना मैच जीत के आ रही हैं। उस दिन रेन वाले मैच हुए थे, यानी कि बारिश हो गई थी मैच में, तो छः छः ओवर के मैच ही हुए थे दोनों टीम के और दोनों जीत कर आई है। उसके बारे में भी आपको नीचे बताऊंगा किसने क्या किया है विद स्कोर कार्ड और बल्लेबाजी क्रम। ये वीडियो आगे देखने से पहले आपको मैं सबसे पहले बता दूं, अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ना चाहते हैं तो यहाँ पे हमारा चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। तो अगर आप नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो लिंक से टेलीग्राम में पहुंच जाएंगे। पचहत्तर हज़ार छः सौ यानी सेवेंटी फाइव थाउजेंड छः सौ लोग जुड़ चुके हैं, आप भी जुड़ जाएँ। हो सकता है आपके आने तक सात सौ आठ सौ जितने भी हों आपने आ जाना है। देखना क्या है आपने, आपने ये देखना है कि हमारा चैनल सेवेंटी फाइव सिक्स हंड्रेड वाला है और इसी लिंक से आप अगर आप आओगे तो आप सबसे सेफ रहेंगे। इसी लिंक से आना जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ये एकमात्र जरिया है। दूसरी चीज़, ये वीडियो अगर आपने आगे देखनी है आपको सबसे पहले ये पता होना चाहिए इस मैच की प्लेइंग इलेवन आने के दस परसेंट चांस है या बीस परसेंट चांस है, तो ये देख के चलना, रिस्क रहेगा। और मेरी फाइनल टीम आपको वहीं मिलेगी, कोई भी प्लेइंग इलेवन आता है या नहीं आता, हर चीज़ आपको वहाँ इन्फॉर्मेशन आएगी, टॉस की इन्फॉर्मेशन आती है वहीं आएगी। ग्रैंड लीग खेलो इस मैच में, मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है। आप स्मॉल लीग खेल रहे हो तो वो आपकी मर्जी है, मैं ग्रैंड लीग प्रेफर करूँगा। और स्मॉल लीग बहुत थोड़ी सी मैंने ज्वाइन करी है क्योंकि मुझे ऐसा होता है कि मैं कुछ तो खेलूँ ताकि आप लोगों को बाद में रिजल्ट दिखा सकूँ या बता सकूँ। एक चीज़ जो मैं आपको बता दूँ कि प्लेइंग इलेवन नहीं आनी है, ये बात का रिस्क रहेगा। और ये मैचेस में सिर्फ एक्सपर्ट्स खेल रहे हैं अभी तक जो मैं देख रहा हूँ, अभी तक जो ज्वाइन कर रहे हैं, तो देख के जुड़ना जिससे के सामने जुड़ रहे हो। यहाँ पे अगर मैं बता दूं, और क्लैश मत कर लेना आपस में। वेस्ट कांतो की टीम की बात करेंगे हम पहले, एकदम अच्छे से करेंगे। इनका जो पहले मैच का प्लेइंग इलेवन रहा था वो ये रहा था जो आपकी आंखों के सामने है अभी। यहाँ पे स्क्रीन पे मुझे कहना चाहिए, जैसे केबीसी में बोलते हैं ना, स्क्रीन पर है आपकी। तो शिनचैन वगैरह यहाँ पे नहीं खेल रहे हैं, लेकिन नाम कुछ आपको वैसे ही दिखेंगे, शिनचैन, नोहारा, नोबिता ऐसे टाइप के, क्योंकि ये जापान की लीग है। यहाँ पे आपको बता दूं ओपनिंग पे आ रहे हैं उशांता नाना यकारा, तो इन्होंने पहले मैच में जीरो किया, आपको गिवन है बॉलिंग सेक्शन में ओपनिंग पे आए थे। हालांकि इनका बल्लेबाजी स्टैट्स उतना अच्छा नहीं है, लेकिन ये ओवर करते हैं, आप देख रहे हो। और अगर आपके लिए ओपनिंग पे आ जाते हैं तो भैया इससे अच्छी मेरे हिसाब से कोई बात नहीं है अगर ये ओपनिंग भी दे दें आपको। बाकी ये मेरे हिसाब से छः छः ओवर का मैच था, हो सकता है इसलिए इनको एज पिंच हिटर भेज दिया हो। शिगो कुमीरा इनके साथ आए थे, अठारह रन किए। मुस्वामी कोबा याशी आए थे, सात रन किए। कोजी इवासाकी आए थे, दस रन और एक ओवर करके सात पे जीरो। टिमोकी होटा आए थे, सत्रह not out. राहिल कानो आए थे, एक not out. Wataru Miyauchi आए थे, विकेट कीपर, मतलब इनकी बैटिंग ही नहीं आई थी, नंबर छः तक ही इनको हो गया था और इन्होंने रन आराम से बना लिए थे, जीत गए थे ये। अर्जुन गौतम अच्छे प्लेयर हैं, आपको बल्लेबाजी सेक्शन में मिलेंगे, बहुत अच्छी डिफरेंशियल पिक है, इनके स्टैट्स नीचे दिखाऊंगा। बाकी जो इनके लिए तीन प्लेयर थे ये आप बॉलिंग से देख सकते हो। टोमी जावा ने दो ओवर किए थे, हगीहारा ने एक और मियाँ जी ने एक ओवर किया था। तो यहाँ पे ये इनके बॉलिंग स्टैट्स भी हैं, बैटिंग स्टैट्स भी हैं, आप इन पे थोड़ा ध्यान रखेंगे। अब हम एक बार इनके अच्छे से प्लेयर स्टैट्स देख लेते हैं। डब्ल्यू मियाचू का देखोगे बारह मैच में थ्री सिक्सटी नाइन रन और ओवर भी कर रखे हैं, गिवन है विकेट कीपिंग सेक्शन में। पिछले मैच में इनको विकेट कीपिंग करवाई गई, कुछ ओवर नहीं मिला है, तो ये देख के चलना, ये बहुत कम मैचेस में ही बॉलिंग करते हैं, लेकिन पिछले साल टी ट्वेंटी में रेगुलर करी थी, उससे पहले का देखोगे तो नहीं करी, उसके बाद का देखोगे तो नहीं करी, तो ये मेरे को आपको बताना था। बट इनके बल्लेबाजी स्टैट्स काफ़ी अच्छे हैं। सापुन नवरत्ना की बात करूँ तो तेरह मैच में two forty three run, highest sixty nine, average अठारह, स्ट्राइक रेट एट्टी नाइन, फिफ्टीज है। कल का मैच नहीं खेले थे, जो पहला मैच था मानिएगा वो नहीं खेले थे। योशिटाका यूहेरा, तो ये मुझे लग रहा था सिंचन नोहारा के भाई, ये भी हारा है, लेकिन ये आपको हरवाएंगे या जितवाएंगे ये मैच के बाद पता लगेगा, क्योंकि ये पहला मैच खेले ही नहीं है, मैं ज़्यादा कमेंट नहीं कर सकता। पाँच मैच में नाइन्टी फाइव रन है इनके। टमोकी ओटा है, चार मैच में फिफ्टी वन रन भी किए हैं और पाँच ओवर में तीन विकेटें भी की हैं, मतलब पाँच ओवर डाल रखे हैं इन्होंने, कुछ मैचेस में गेंदबाजी कर लेते हैं, तो ये भी ठीक प्लेयर रहेंगे। मासुआमी कोबायाशी है, ये भी राइट हैंड बल्लेबाज ऑफ स्पिनर है, चौदह मैचेस में टू नाइन्टी वन रन और इन्होंने भी चार मैचेस में गेंदबाजी करी है इन फोर्टीन में से पाँच ओवर करके ये भी दो विकेटें लेके गए हैं। राहिल कानो है, ये बहुत अच्छी डिफरेंशियल पिक लगी मुझे, अगर ये खेलते हैं तो इनको ट्राई कर लेना। पाँच मैच में एक सौ आठ रन है, हाईएस्ट फिफ्टी वन और सत्रह ओवर डाल रखे हैं पाँच मैच में और चार ओवर किए। लेकिन प्रॉब्लम की बात पता है क्या है, राहिल कानो ने लास्ट मैच में बल्लेबाजी भी नीचे करी और ओवर नहीं डाला, तो हो सकता है आपके लिए डिफरेंशियल पिक के टाइम पे राहिल कानो कहाँ आ जाए, ठीक है। शोगो किमुरा है, दो मैच में सत्ताईस रन किए हैं, नौ मैच में इन्होंने दो सौ चालीस रन किए हैं ओडीडी में, तो ODD stats are much better, तो मैंने आपके लिए नीचे मेंशन किया। अगर मैं केवल ये मेंशन कर देता तो शायद आपको लगता कि उतना अच्छा प्लेयर नहीं है। अर्जुन गौतम का मैंने आपको बताया था बल्लेबाजी सेक्शन में गिवन है, नॉट बैड ऑप्शन क्योंकि ये ओवर भी डाल रहे हैं और रन ठीक ठाक ही हैं, मेजरली एक बॉलर हैं। असाला अरचिके राइट हैंड बल्लेबाज ऑफ स्पिनर, तो ठीक प्लेयर है, तीन मैच में सोलह रन और तीन मैच में तीन विकेटें। However he has better batting average, यानी बल्लेबाजी एवरेज सही है, एक सौ छिहत्तर रन कर रहे हैं दस ओडीडी में, ओडीडी में बल्लेबाजी ठीक ठाक कर रखी है। नाउट सुने मियाँ जी हैं जो काफ़ी लोगों के I think captain vice captain भी है, यहाँ पे आपको स्टैट्स अच्छे नहीं मिल रहे ये, लेकिन आपको बता दूं ओडीडी में बहुत खेले हैं, तगड़ा खेले हैं, छः मैच अच्छे प्लेयर रह जाएंगे। अब टी ओनो की बात करूँ तो इनका मुझे स्टैट्स नहीं मिला, जो भी मिलेगा आपको टेलीग्राम पे मैं बता दूंगा, तो वहाँ जुड़ जाना। आपने जुड़ना कैसे, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। राजन करकी मुझे अच्छे लगे थे, इन्होंने चौके छक्के काफ़ी लगाए हैं, छक्के देखोगे तो पंद्रह और विकटें भी निकाल रखी हैं। लास्ट मैच में इनका उतना कुछ रोल नहीं बना, लेकिन प्लेयर अच्छे हैं। जिस प्लेयर का लास्ट मैच में रोल बना वो थे कोजी इवासाकी, क्योंकि इन्होंने एक ओवर भी किया था और इन्होंने साथ साथ अच्छे खासे रन भी किए थे, तो इनका थोड़ा ध्यान रख के चलना। मतलब दस नॉट आउट किए थे अच्छे खासे, वो इसलिए हुए क्योंकि छः मैच के ओवर में दस नॉट आउट करना कोई ख़राब बात नहीं है। ऊपर एक बार देख लेना, वेरीफाई कर लेना, मैंने ऊपर स्टैट्स बताए हैं आपको लास्ट मैच के। टकुराओ हागी हारा है, हगेमरू के भाई दो मैच में नौ रन किए थे, लेकिन ओवर बहुत अच्छे करते हैं, आठ ओवर करे हैं पूरे दो मैच में और दो विकेटें भी लिए। और अगर ओडीडी स्टैट्स भी देखोगे नौ मैच में ग्यारह विकेटें हैं, नॉट बैड, रन ठीक ठाक ही हैं। इन्होंने छः इनिंग्स में बयालीस रन किए हैं, लेकिन नॉट आउट देखोगे तो चार बार गए हैं। नोजोमी टोमिजावा हैं, right hand batsman, right arm medium, ग्यारह मैच में वन सेवेंटी फोर रन, ग्यारह मैच में बारह विकेटें, तो बॉलिंग सेक्शन से आपके लिए एक बहुत अच्छी चॉइस बन जाती है।
एम मोरिटा का मुझे स्टैट्स नहीं मिला है, जिसका मुझे मिला है वो है ओ नाइन कारा, जो कि लास्ट मैच ओपनिंग आए थे, बल्लेबाजी से स्टैट्स अच्छा नहीं है, but maybe because of this two sixes इसको ऊपर भेजा गया था कि छक्के लगा लेता है, और पाँच मैच में चार विकेटें निकाल रखी हैं इसने। ककेरू एबुसुई है, छः मैच में दस विकेटें which is very good, and छः मैच में sixty nine not out, highest भी है इनका। तो इफ़ ही प्लेस तो ये आपके लिए एक डिफरेंशियल पिक बन जाएगा। एट क्रेड में बॉलिंग सेक्शन में इग्नोर पड़ा है, बट ध्यान रखना इफ़ ही प्लेस, क्योंकि पहले मैच में हमें क्या प्लेइंग इलेवन दिखी है वो ये दिखी है, हम उस हिसाब से ही चलने वाले हैं, क्योंकि शायद इस मैच में आए ही ना, जिस वजह से मैं विदाउट मतलब अच्छे स्टैट्स के बावजूद भी इनको नहीं ले पा रहा हूँ। तो यू कैन ट्राई अगर आप हाई रिस्क टेक करो तो। साउथ कांटो की टीम भी पहला मैच जीत के आई थी, उससे पहले आपको याद दिला दूँ, डिस्क्रिप्शन से टेलीग्राम में जुड़ना नहीं भूलना। इनके प्लेयर जो थे उन्होंने क्या किया था, प्रशांत काले ने तेरह रन किए थे, निखिल चाचेद हैं पंद्रह रन किए थे और एक ओवर आठ पे जीरो ओवर भी डाला था। सबरूश रविचंद्रन ने चार करके दो ओवर डाले थे, तो ये काफ़ी अच्छे प्लेयर लगे, तीन विकेटें निकाली है रविचंद्रन ने, अश्विन के भाई ही हुए क्योंकि ये भी विकेटें ले रहे हैं। रमान तनवर, अच्छा ये है नहीं असली में भाई, ये मत समझ लेना, रमन तनवर है एक ओवर दस पे जीरो। कार्तिक वेलंगरी है एक रन, एलेक्स पैटमोर चार रन, गुरमन ने किए थे एक ओवर भी, तो ये ध्यान रखना। और पीयूष कंभूरे एक लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर हैं, उन्होंने भी एक ओवर किया था। बाकी किसी को कुछ खास अभी तक रोल करने का मौका नहीं मिला। एसकेसी के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो देखोगे तो Alex Patmore left hand batsman, left arm medium, लेकिन यहाँ कर रहे हैं विकेट कीपिंग। और जो पहले लास्ट ईयर इनके लिए विकेट कीपिंग कर रहे थे प्रशांत काले, उन्होंने फर्स्ट मैच में करी है बल्लेबाजी। तो ये ओपनिंग पे आए थे पांच मैच में वन फोर्टी थ्री रन, अच्छा एवरेज है, चौके छक्के लगाते हैं। पैटमोर का भी मुझे स्टैट्स अच्छा लगा, इनको भी ट्राई कर सकते हो, स्पेशली अगर ओवर कर गए तो अच्छे हैं। विनय अय्यर की बात करें तो ये आपको खेलते दिखे तो एक डिफरेंशियल पिक बन सकती है, क्योंकि इन्होंने दो मैच में एक, एक ही इनिंग में ओवर किए हैं, लेकिन पूरे किए हैं और विकेट भी लेके गए हैं। कल का मैच ये खेले नहीं है, जिस वजह से मैं प्रेफर नहीं कर रहा। कल के मैच से मतलब है पुराना मैच। सेवेंटी एट इनका हाईएस्ट स्कोर है दो मैचेस में, जिससे पता लगता है अच्छे प्लेयर हैं। डैनियल मी का मुझे कोई स्टैट नहीं मिला। रोहित केसरी हैं, ठीक ठाक बल्लेबाज है, तीन मैच में चौंसठ रन कर रखे हैं और सत्रह मैच में सात ओडीडी, सात ओवर डाले हैं ओडीडी मैचेस में। राजकमल मोहम्मद यूसरी, नो स्टैट्स, लेकिन अब जो नीचे बताऊंगा ऑलमोस्ट सबके स्टैट्स हैं, जिसमें सबसे अच्छे मुझे लगे रविचंद्रन सबो, सबो ओरिश, ठीक है, अच्छा करते दिखेंगे, ये भी स्पिन बॉलर हैं। और आप इनके बैटिंग स्टैट्स देखोगे तो एवरेज देखो एक बार, इनका एवरेज इतना क्यों है क्योंकि आउट ही नहीं हुए। इनफैक्ट हाईएस्ट में भी एक सौ इक्कीस नॉट आउट गए थे, एवरेज एक, एक मैच में आउट हुए थे तो इनका तीन सौ चालीस ही बना। Strike rate one sixty nine, fifties and hundreds भी हैं, विकटें भी हैं, बॉल्स लेस यहाँ के हिसाब से, लेकिन सुबह वाले मैच में जो लास्ट वाला मैच दिखाया है, पता नहीं मैं सुबह और कल क्यों बोल रहा हूँ, आदत ऐसी है थोड़ी। तीन मैच में इन्होंने चार विकटें ली और सुबह वाले में यानी लास्ट वाले में तीन विकटें ली हैं, तो इससे पता लगता है भैया कि बॉलिंग भी कर रहे हैं, तो फिर इससे शानदार खिलाड़ी शायद ही हो कोई वाइस कैप्टनसी कैप्टनसी पिक के लिए। निखिल चाजेद का भी अच्छा स्टैट्स लगा, तीन मैच में तीन विकटें, हाईएस्ट थर्टी फोर not out और बाकी तीन मैच में भी अड़सठ रन है, तो अच्छा प्लेयर लगा मुझे। कार्तिक विलांगरी ठीक ठाक लगे, लेकिन नॉट बैड ऑप्शन, खेलते हैं तो ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि इनका ओडीडी स्टैट्स मुझे काफ़ी अच्छा लगा। अठारह मैच में बाईस विकटें और रन भी कर रखे हैं लोअर डाउन द ऑर्डर.
रमन तनवर हैं, ये भी ठीक लगे, तीन मैच में पैंतीस रन, ओवर आठ पॉइंट एक और विकटें दो। स्टैट्स देखोगे ना ओडीडी के तो आपको मजा आएगा, क्योंकि अठारह उन्नीस की एवरेज है और साथ में विकटें सत्ताईस है। रेगुलर बॉलर मैंने स्पेशली लिखा है, तेईस में से तेईस मैच में गेंदबाजी करी है ओडीडी में। मनोज भरद्वाज कल के मैच में इनको कोई रोल करवाया नहीं गया, मतलब बैटिंग भी नहीं मिली, बॉलिंग भी नहीं मिली, but he is not bad. चार मैच में सोलह रन है और छः विकटें भी निकाल रखी हैं, पाँच चार इनिंग्स में पाँच में से। गुरमन सिंह आते हैं, मुझे काफ़ी अच्छे लगे, डिफरेंशियल पिक रह सकते हैं, पर मतलब लिया ही हुआ है लोगों ने, तो वाइस कैप्टन कर सकते हो कि मुझे अच्छे क्यों लगे इनका। अगर आप देखोगे यहाँ तेरह मैच में सोलह विकटें हैं और ओडीडी में दो सौ चार रन भी हैं, तो seems like a good genuine allrounder, इस वजह से कह रहा हूँ। अंकुश महाजेब का कोई स्टेट नहीं है, हिरोशी मुरावाका का नहीं है, रसिका चंदीमल का नहीं है, ये साढ़े सात क्रेड में पड़ा है, साठ परसेंट सिलेक्शन है, क्रेड में मेंटेनेंस में मुश्किल आती है अगर आप बेस्ट टीम बनाओ, इस वजह से ऐसा है। Piyush Kumbhare left arm orthodox है, तीन मैच में तीन विकेटें इनकी आठ ओवर करते हुए। आई थिंक अच्छे होने चाहिए, क्योंकि जो इनके बाकी के स्टैट्स थे इन्होंने हर साल एक दो एक दो मैच ही खेले हैं, तो ज़्यादा मेरे को ऐसा कुछ लिखा नहीं लगा नहीं कि मैं लिख पाऊँ, बट हाँ ऐसा ज़रूर था कि इन्होंने कुछ मैचेस में रन भी कर रखे हैं, बहुत थोड़े थोड़े से, लेकिन विकटें इन्होंने निकाल रखी हैं ऑलमोस्ट सारे मैचेस में। कोही कुबोटा है, नौ मैच में सात विकटें भी हैं, छत्तीस रन भी हैं, तो ये भी एक अच्छी डिफरेंशियल पिक बन सकती है, बट ज़्यादा मुझे खास नहीं लगे। तो सारे स्टैट्स आपको दिखा दिए थे, इस पर ध्यान रखना आप प्लेइंग इलेवन के लिए, क्यों इसमें भी चेंज हो सकता है। ये मैंने आपको सबसे पहले Disclaimer दिया था, कोई प्लेयर मिस हो जाता है तो भैया उस पर हम कंट्रोल ही नहीं कर पाएंगे, और आपका मान लो ओपोनेंट सारे प्लेयर खिलवा ले आया तो वहाँ प्रॉब्लम आ जाएगी। मैं पूरी कोशिश करूँगा, मुझे प्लेइंग इलेवन मिली तो मैं ज़रूर दूंगा, लेकिन बहुत बार आती ही नहीं है। और जापान वाली लीग की मैंने पहले मैच की भी चेक करी, नहीं आई थी, जो ये जो छः ओवर वाला मैच था। तो यहाँ पे आपको बता दूं, टेलीग्राम में जुड़ना मत भूलना इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन से। और अब मैं बता दूं कि एकमात्र वही ज़रिया है, ठीक है, जुड़ने का हमारे यहाँ। विकेट कीपिंग कैटेगरी में आपको यहाँ पे दो अच्छे ऑप्शन दिखे हैं, मियाचू और पैटमोर। ये दोनों भी मुझे ख़राब नहीं लगे, लेकिन खेले ही नहीं है पहले मैच में, तो मैं इन पर फोकस नहीं कर रहा। मियाचू हैज़ बेटर एवरेज, लेकिन पहले मैच में इनको बल्लेबाजी नहीं मिली, ये देख के चलना। मिली किसको? पैटमोर को, but still due to the अच्छा प्लेयर <laughs> मैंने इनको ले लिया। अगर आपको यहाँ पे क्रेडिट की प्रॉब्लम आती है, जो कि आनी सक, आ सकती है टीम बनाते हो, अगर आप स्टैट्स देख के खुद बना रहे हो, क्योंकि मुझे भी आई थी, तो यहाँ पे पैटमोर को आप सिलेक्ट कर सकते हो, नॉट बैड ऑप्शन, आपका क्रेडिट भी बचा देगा। अब यहाँ पे आपको तीन बैटिंग ऑप्शन जो मुझे दिख रहे हैं ठीक ठाक, टी ओटा, एम मोबाकाशी और पी काले, ठीक है, ये तीनों खेल रहे हैं, इस वजह से V Iyer will be a very good differential pick provided he plays. जब खेला ही नहीं तो मैं इसको कैसे सिलेक्ट कर लूँ। आर कानो का भी सेम है, very very good differential pick, खेला भी था तो ही कैन बी गुड, इसको प्लीज़ ग्रैंड लीग में ट्राई करिएगा, सिर्फ सात परसेंट सिलेक्शन है। बाकी एस कुमीरा का मुझे पता नहीं लगा, डी मी का कुछ खास है नहीं। ए गौतम बहुत अच्छे डिफरेंशियल पिक, खेलते भी हैं और अच्छे भी हैं, ओवर बल्लेबाजी गेंदबाजी से कर सकते हैं, इनको ग्रैंड लीग में ट्राई करेंगे। बाकी मुझे कोई इस पर खास लगा नहीं है, अगर कोई खेलता है आप स्टैट्स के हिसाब से ट्राई करिएगा, हम देखेंगे कि हमें कुछ प्लेइंग इलेवन पता लगे तो टेलीग्राम पर जरूर बताऊंगा। S Ravichandran very good differential, मतलब डिफरेंशियल क्यों बोल रहा हूँ, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी पे, क्योंकि बहुत अच्छा है, डिफरेंशियल तो कह नहीं सकता, नाइन्टी टू परसेंट लेके बैठे हैं। N Miyaji a good player, काफ़ी लोगों ने कैप्टन किया, नॉट बैड ऑप्शन, इसको भी ज़रूर ट्राई करेंगे।
एन छछेद हैं जो कि मुझे अच्छे लगे, यहाँ पे मैंने गलती से दोनों विकेट कीपर ले लिए थे, एक ही लेना था। एन छछेद काफ़ी अच्छे लगे, अच्छे खासे ऑलराउंडर हैं। अब यहाँ पे एक हमें प्रॉब्लम आएगी, मुझे दो ऑलराउंडर्स में कन्फ्यूजन है, के इवासाकी और आर तनवर। इनका तो मुझे स्टैट नहीं मिला तो मैं ज़्यादा कमेंट नहीं कर सकता, विलंगारी ठीक थे बट मुझे जो अच्छे लगे के इवासाकी और आर तनवर, ठीक है। आर करकी भी ठीक है, बाकी अब हम क्या बात करें जब एम भरद्वाज ने कुछ किया ही नहीं पहले मैच में, तो इनके स्टैट्स पर रिलाई करके हम इनको ले तो सकते हैं, लेकिन सिर्फ ग्रैंड लीग में। तनवर के साथ अभी जाना थोड़ा सेफ रहेगा, सभी लोग इनके साथ ही गए हैं, आप भी इनके साथ जा सकते हैं। अगर आपको क्रेडिट बचाना है तो यहाँ पे इवासाकी आ जाते हैं या कार्की आ जाते हैं, जिनको आप ट्राई कर सकते हो। एक्चुअली पहले स्मॉल लीग में कार्की को ही लेने वाला था, तो यहाँ पे थोड़ा चॉइस आप खुद का कर सकते हैं। बॉलिंग सेक्शन में देखो, यहाँ पे टोमिक जावा तो अच्छा ऑप्शन है ही, हगी हारा भी अच्छा ऑप्शन है, बिल्कुल टीम में ले सकते हो, मैंने आपको दिखाया बॉलिंग करता है, ठीक है, और पहले मैच में भी करेगा। तो यहाँ पे आपको बता दूं कि जी सिंह का मुझे उतना मिला नहीं, कीजिएगा जी सिंह गुरमन सिंह ही है, बिल्कुल मिला है और अच्छे प्लेयर हैं, ओवर भी कर रहे हैं। मैं थोड़ा कंफ्यूज हो रहा हूँ इसमें क्योंकि मैंने अभी अभी सारे स्टैट्स निकाले थे, नॉर्मली मैं काफ़ी बार रीड करके वीडियो बनाता हूँ, आज अगर ऐसा होता तो काफ़ी लेट हो जाता मैं। तो गुरमन सिंह भी हैं, चंदीमल का selection because of credit high है। नोयनकारा एक बहुत अच्छी डिफरेंशियल पिक, रीजन ऑलरेडी बता चुका हूँ, ओपनिंग आए थे पहले मैच में। पी कंभारे को मैंने लिया, मेरे पास स्टैट्स, मेरे पास वो नहीं बचेगा क्रेडिट, क्योंकि अगर मैं इनको लूँगा तभी मैं टीम बना पाऊंगा अपनी। मेरे को साढ़े आठ क्रेडिट में एक ऑलराउंडर पिक करना है। टोटली लास्ट प्लेयर आप अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हो। हगी हारा को कैसे चूज़ करना है, विकेट कीपर दूसरा करना पड़ेगा। मेरी फाइनल टीम थोड़ा तो चेंज करूँगा ना भाई, सब कुछ थोड़ी सेम, एक आधा चेंज के साथ आपको कहाँ मिलेगी, मेरी आपको फाइनल टीम मिल जाएगी टेलीग्राम पे। लेकिन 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 सारे स्टैट्स दिखाए हैं, प्लीज़ खुद की टीम किया करो। हम भी हारते हैं, हम भी इंसान के ही हैं, तो भैया हम भी हारते हैं, ये नहीं है कि हम सारे मैच जीतते हैं, इसलिए बताता हूँ आपको। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी पिक, मेरी फेवरेट जो कैप्टनसी पिक थी एस रविचंद्रन, इनको कैप्टन करूंगा मैं। और वाइस कैप्टनसी पिक मुझे जो अच्छी ऑप्शंस लगी, मियाँ जी लगी, टॉमी जावा लगी। मियाँ जी को ही प्रेफर करना चाहिए अभी के लिए, क्योंकि इनको मैक्सिमम लोगों ने कैप्टन भी किया है, बट आप डिफरेंशियल भी जा सकते हो। तो वो मेरी फाइनल पिक कैप्टनसी तो मैं बता रहा हूँ इनकी, वाइस कैप्टनसी की आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। ये आपको दिख रहा होगा चैनल, इसी में जुड़ना, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल रहा है, एकमात्र वही जरिया रहेगा।